हेलो फ्रेंट स्वागत है आपका प्रोड़क्ट जानकारी पे आज मैं आपको एक लैप्टॉप के बारे में जानकारी देने जा रहा हूं जो है लेनवो आइडिया पैट स्लीम 5 11 जेनरेशन इंटेल कोर आई 5 है जो 15.6 इंस का है फ्रेंट अगर आप लेने के बूर्ड में ह तो हमारे डिस्क्रिप्शन में दीवे लिंक से अगर एमाजन से खर देंगे तो यह लैप्टॉप मिलेगा आपको 72,905 रुपीज में वन ली यह जो लैप्टॉप है फ्रेंट यह प्रेंट यह प्रेशनल यूज के लिए और बीजनेस के लिए बहुत ही अच्छा है और य है आए फ्रेंट यह एकने जरे इसके फीचर पर डाल दें इसका जो प्रेसेसर है वो क्वाड कोर है जो 11th जेनेशन इंटेल इंटेल टाइगर लेक कोर आई 5 11 35 67 है इसका बेस स्पीड है 2.4 GHz का और मैक्समिम स्पीड है 4.2 GHz का और कोर है 8 MB इसका नंबर 4 है इट है इसका यानि आप फोटो साफ्ट और लाइट रूम जैसा सफ्ट वेर भी रन कर सकते हैं इस पे आप क्वाड कोर रहने से फाइदा यह है जिसका पावड़फूल परफॉर्मेंस है फाट परफॉर्मेंस होता है इसमें क्रियेशन के लिए वर्क प्रोड़क्टिविटी के लिए के लिए और स्ट्रीमिंग के लिए मेमोरी जैप्रेंट इसका रेम 16 जे भी है DDR4 कंप्यूटर मेमोरी टाइप देखे थे DDR4 SD RAM है मैक्सिमम मेमोरी 16 जे भी है इसका स्पीड जैसे 3200 है राम अप्रेड डेवल है आप इसे अप्ग्रेड भी कर सकते हैं यह आपिस करें इसका जो हार्डिक्स हाँ टेराबाइट है SSD है जो हमारा SDD से फास्टर है और यह स्मुटली रन करता है इसका बीटिंग टाइंग घाम होता है यह 30% फास्टर होता है HDD से और smoothly run करता है इसके बाद आप इसमें extra storage भी लगा सकते हैं जो आप 2.5 SATA HDD storage upgradable है यह support करेगा M.2 PCLE SSD up to 1TB तक इसका drive interface USB 3.2 आइए फ्रेंट ग्राफिक्स की बात करें यह NVIDIA GeForce MX450 है यह Intel ब्रांट का है डेडिकेटेड है graphics RAM टाइप बात करें जी DDR6 है और इसका RAM साइज जो है 2GB है ग्राफिक्स कार्ड इंटरफेस PCLE है लाप टॉप जो है इसमें आप Intel Iris XC graphics भी माजूद है ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें फ्रेंट इसके विंडो 10 होम लाइफ टाइम बैलेट ही है प्री स्टाल MS Office और स्टुडेंट 2019 है आइए फ्रेंट डिस्प्ले की बात कर लें डिस्प्लेश का जो है 15.16 का है इसके डिजुलेशन जो है 1922 इंटु 1080 फिक्सल है और इजुलेशन 1920 इंटु 1080 है ब्राइटनेश जो एसक्रीन का है वह 3080 है एंटीक लेर है जो आप संलाइट में भी से काम कर सकते हैं इस पर इफ्लैक्शन नहीं होगा यह 4K वीडियो के भी सपोर्ट करेगा IPS भी है इसम अलेस टाइब ब्लूटूथ है नमबर अप यसबी 3.0 port 3 है SDMI port 1 है no optical drive headphone है माइक कॉंबो जैक है 1.4b 4-in-1 media reader है mmc sd sdhc sdxc यह आप कह सकते हैं 10 times faster है 2.0 ports है बैटरी से powered है print इसमें 1 lithium battery है और average battery life इसका 8 hour है और बैटरी इनर्जी 57 watt है और इसका weight 80 gram है number upsell 3 है और rapid charge होता है यह बहुत बड़ी properties होती है laptop का rapid charge होता है तो बहुत benefit है one hour में 80% charge हो जाएगा print warranty के बात कर लें तो one year leanable warranty है इसका on-site warranty है जो premium care or accidental damage protection है और यू की बात करें तो इसका headphones है speakers है stereo speakers है 2 watt cut low है dolby studio है HD audio है इसके box में आपके laptop के साथ-साथ powered adapter और user manual में मिलेगा इसका heart जाए 18 mm है weight 23.3 cm है dimension 35.7 x 23.3 x 1.8 cm है weight इसका 1.66 kg है lightweight है और thickness इसका 1.79 cm है thin है तो कहाँ सकते है light and thin है aluminum material है इसका top में इसलिए durable है और ये thin और light है तो आप fingerprint reader भी इसमें है multi card reader है strong security system है fingerprint reader होने से फायदा ही है जो कि आप security बहुत अच्छा है business work के लिए बहुत ही काम कर जबरदस्त काम करेगा camera is mean built है HD 720P है 1.0 MP और fixed focus है privacy setter है integrated dual array microphone है और इसमें brand एक special feature और है facial decognition app level है Microsoft individual feature है ये thunderbolt docking station है और ये integrated और dedicated दोनों है thunderbolt होने से फायदा यह है कि इसमें आप और 5K में video को भी run कर सकते हैं और उसका भी आप enjoy ले सकते हैं और security के लिए बहुत ही अच्छा होता है और next generation का मैं जो इंटरफेस है उसको भी support करेगा USB 4 compatible है अगर आपको laptop लेने के mood में है तो description में दिये वे link से भी आप online खरीच सकते हैं या आपको अपने सहर के को responsibility में लेता है service center का ही में सहर आ रहता है लेकिन यहां पर जो है अगर आप laptop online खर देंगे तो आप 10 days आपके पास देखने का समझने का मोका रहेगा उसके बाद आप उसको refund कर सकते हैं अगर कोई challenge है तो नहीं है तो ठीक है next यहां पर और है इसको आप सर्च कर सकते हैं तो मैं तो आपको अच्छा लगा फ्रेंट तो हमारे चैनल को subscribe करें ताकि आप तक मेरा सारा notification पहुंच सके इसे like करें share करें कमेंट्स करें thank you